महामंत्री जी के समक्ष पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। मेरा विनम्र निवेदन है माननीय विनोद तावरे जी से कि श्री Anubhav Mohanty जी को पार्टी की विधिवत सदस्यता ग्रहण कराएं। माननीय विनोद जी।
हो गया नहीं? मैं करता हूँ।
माइक अब एक मिनट। मेरा निवेदन मेरा निवेदन माननीय विनोद तावरे जी से है कि अपने नए साथी का पार्टी में स्वागत भी करें और संबोधित करें।
अनुभव जी, संजय जी, जैसे संजय जी ने कहा वैसे लगातार भारतीय जनता पार्टी में आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में विकसित भारत को समर्थन देने के लिए कई मान्यवरों का प्रवेश हो रहा है। आज Anubhav Mohanty जी का हो रहा है, जो केंद्रपाड़ा से 19वें सांसद बने। एक राजनीतिक सामाजिक कार्यकर्ता के नाते उड़िया बंगाली फिल्मों में भी उन्होंने एक प्रख्यात अभिनेता की भूमिका निभाई है। आज भी वो काम कर रहे हैं। और 2014 में राज्यसभा के बिन विरोध निर्वाचित सबसे कम उम्र के सांसद के नाते भी उन्होंने दायित्व संभाला है। ऐसे युवा एक नेता अभिनेता आज भारतीय जनता पार्टी में जुड़ रहे हैं। कल हमने दिल्ली में देखा कि इंडिया अलायंस की रैली में बड़े-बड़े नेताओं को दो ढाई तीन मिनट होने के बाद तुरंत इशारा जाता था, चिट्ठी जाती थी और जैसे तैसे एक हम सब साथ है ये दिखाने का एक प्रयास कल की रैली में हुआ। लेकिन कई वीडियोस बाद में आपने भी देखे होंगे, हमने भी देखे कि भाई यहाँ किसी नेता ने लेके आया, किस लिए लाया, क्या लाया, कुछ पता नहीं। ऐसे बोलने वाले भी भीड़ में से कुछ सामान्य जनता वहां दिख रही थी। और इसलिए एक बढ़ा चढ़ाकर बहुत एक बलशाली विपक्ष के नाते हम लड़ाई लड़ने वाले इस प्रकार का माहौल खड़ा करने का प्रयास तो हो रहा है, लेकिन उसमें कामयाबी नहीं मिल रही है। और यही दुख उन सब नेताओं के भाषण में बार बार व्यक्त किया गया। हारे हुए मानसिकता से सब विपक्ष कल इकट्ठा हुए हमने देखे और उसी समय दूसरी तरफ इस भारत को विकसित देखने के लिए उत्सुक अनुभव जी जैसे कई लोग आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में जुड़ रहे हैं, तो मैं उनका स्वागत करता हूं और अनुभव जी से अनुरोध भी करता हूं कि वो अपना मनोगत व्यक्त करें।
जी, सम्माननीय विनोद तावड़े जी, आपका मैं बहुत आभार हूं कि आपने मेरा परिचय इतने सुंदर शब्दों से आपने दिया और संजय मायुक जी को भी मैं अपना आभार व्यक्त करना चाहूँगा। मैं सौभाग्यशाली रहा हूं कि जिन नेता के साथ मुझे काम करने का अवसर 11 साल के लिए मिला, उनके नेतृत्व में मुझे भारत के राज्यसभा के सर्वकनिष्ठ सांसद होने का मौका मुझे मिला था और मैंने पूरी मेहनत से और कोशिश की थी कि एक आम चीज़ भी कहा जाता है कि कलाकार राजनीति शायद कर नहीं सकते, पर उस चीज़ से मुझे बहुत चिढ़ होती थी, इसलिए मैंने बहुत मेहनत करके पहले सेशन से लेकर हमेशा मैंने हर चीज़ में पार्टिसिपेट करने का पूरी कोशिश किया था और देश के देश के विकास के लिए हमने जब भी मोदी जी के नेतृत्व में कोई भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने कोई भी अच्छे बिल या एक्ट जो भी लाए थे, हमने उसका समर्थन किया था। और राज्यसभा के बाद मुझे लोकसभा के केंद्रपाड़ा कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़ने का मौका मिला और तब भी ये जो पिछले पाँच साल मेरे लिए रहे, ये एक सीखने का एक बहुत बड़ा दौर था मेरे लिए। कई चीज़ों का सामना किया, कई ऐतिहासिक बिलों को पास होते हुए देखा, जैसे बिल्स जो जैसे धारा 370 का हटना हुआ, तीन तलाक की बात कर ले, या जो आज़ादी से पहले के जो बने नियम थे, जो रूल्स आईपीसी, उसके उठने का और बीएनएस वगैरह आने का, ये हमारे स्वदेशी कानून लागू हुए। तो ऐसे ऐतिहासिक चीज़ों को देखकर मुझे बहुत गर्व महसूस हुआ और एक युवा होने के नाते मैं चाहूँगा कि देश के हर एक युवा को इस जोश में, इस उम्मीद से इस परिवार में शामिल होना चाहिए ताकि हम देश को बहुत आगे और लेके चले और देश के लिए अच्छा काम करें। युवा जब चाहे और ऐसे जब एक्सपीरियंस गुरुजन हमारे हैं, उनके उपदेश से, उनके निर्देश से हम अच्छा काम अगर करने की कोशिश करें कम से कम, तो देश में बहुत बदलाव आएगा। और आगे चल के मुझे यकीन है आने वाले पांच दस सालों में भारत पूरे दुनिया का सर्वश्रेष्ठ देश माना जाएगा। तो मैं माननीय मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की खुशी से मैं आप सबका, आ, आप सबको मेरा आभार व्यक्त करना चाहूंगा, प्रणाम देना चाहूंगा। भगवान करे कि आगे चल के हम सब अच्छा काम करें और देश के लिए काम करें। देश से बड़ा या मातृभूमि से बड़ा कुछ भी नहीं हो सकता। मैं आज के दिन के लिए मैं अपने माता-पिता को, मेरे परिवार को, मेरा छोटा भाई भी यहाँ पर मौजूद है मेरे साथ, मेरे पूरे परिवार, मेरे दोस्त, मेरे बंधु, मेरे, मेरे वोटर्स, मेरे समर्थक, मैं सबको बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा। आप लोगों का आशीर्वाद रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।